महंगाई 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 अब आसमान में नहीं जमीन पर आ गई है मोधी सरकार ने सत्ता में आते ही जिस तरह से महंगाई पर पहनी नजर रखी है और अपने कुशल नेतरित्व से महंगाई पर लगाम लगाया है अब लगता है महंगाई बीते जमाने की बात हो गई है महंगाई हर महीने लगातार घटती जा रही है जो कि पिछले पांच साल का सबसे न्यूनतम स्तर है वानिज्य और उध्योग मंत्राले द्वारा जारी ताजा आकडों के मुताबिक थोक मूल्य सूचकांग WPI नवंबर 2014 में 0% पर जा पहुचा है जो कि पिछले साल नवंबर में 2013 को 7.52% पर था इसी तरह उभ्भोक्ता मूल्य सूचकांग CPI भी नवंबर 2014 में घटकर 4.38% पर आ पहुची है जो कि पिछले साल नवंबर में 11.1% पर थी इतना ही नहीं पेट्रोल और डीजल भी जनता के लिए एक बार फिर खुशिया लेकर आई है केंदर सरकार ने पेट्रोल और डीजल के दामों को फिर दो रुपे कम कर दिया है और कुछी महीने में बार बार पेट्रोल और डीजल का दाम कम कर रही है जिसका सीधा सीधा ला जनता को मिल रहा है। जो कहा वो हमने करके दिखाया। जो गरीब जनता महंगाई की मार से तरस थी। महंगाई उपर अंकुस लगाने में कॉंग्रेस बिफल रही। क्योंकि वो सटोरिये और जमाखोरों को लगातार उनकी सरकार में बढ़ावा मिल रहा था। किसान को उचित मुल नहीं मिल रहा था और जो जनता है उसको ज़्यादा कीमत अदा करनी पढ़ रही थी। जहां लगातार कॉंग्रेस के कारिकाल में कीमत बढ़ रही थी। वहीं हमारी सरकार के आने के बाद पहले दिन से 26 मई से ही कीमत कम कैसे हों इसके लिए सरकार प्रयासरत थी। और अब सरकार पूरी तरह से सफल हुई है। प्रधान मंतरी नरिंद्र मोधी के नितरितों में एंडी सरकार की सुशाशन और विकास की नीटियों का ही परिणाम है कि महंगाई में लगातार गिरावट आ रही है। और भाजपा ने चुनाव में महंगाई कम करने का जो वादा किया था अब वो वादा पूरा होने लग तभी तो सुशाशन और विकास के रास्ते पर देश को आगे ले जाने वाले इस सेवक के साथ सवा सो करोड भारतवासी खड़े हैं।